हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के बहुत इंपॉर्टेंट सेशन में। सो, आज इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं RTE Act 2009 को। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है if you are preparing for any exam. So ये वीडियो आप सभी को मदद करेगी एंड डेफिनेटली आपको ज़रूर बेनिफिट मिलेगा इस वीडियो से। अगर आप पूरी वीडियो देखते हैं तो don't skip this video because कहीं ना कहीं आपको चीज़ों की क्लैरिटी होगी। जो चीज़ें आप कभी बुक में पढ़ते हैं, आप इधर उधर पढ़ते हैं, तो कई बार होता है हमें चीज़ें ना याद करने में काफ़ी डिफिकल्ट हो जाता है। So I will try to cover all those aspect in very briefly ताकि आप इनको याद ईजिली कर सकें जो भी इंपॉर्टेंट बातें हैं। And exam point of view से ना जितनी भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको मैंने यहाँ पे हाईलाइट किया है। सो, चलिए फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं एंड पूरी वीडियो ज़रूर देखना। ओके, तो सबसे पहले देखो आरटी एक्ट को शुरू करने से पहले हम इसके फुल फॉर्म पे पहले बात करेंगे, क्योंकि कई बार फुल फॉर्म ही पूछी जाती है, सबसे इजी है फुल फॉर्म, लेकिन कई बार इसमें ही गलती हो जाती है। ठीक है, तो आरटीई की फुल फॉर्म होती है right of children to free and compulsory education. So यहाँ पर आपका ना ऑप्शन में ऑफ की जगह टू दे देगा, कभी टू आगे दे देगा, कभी ऑफ पीछे दे देगा, तो बस ऑफ और टू का ये थोड़ा सा आप कंसेप्ट को याद रखिएगा। RTE means right of children to free and compulsory education, ये है इसकी फुल फॉर्म। और आइए बात करते हैं इसके बारे में, इसकी कुछ हिस्ट्री के बारे में विचार करेंगे हम लोग, फिर कुछ इसके इंपॉर्टेंट और एस्पेक्ट्स पे भी हम चर्चा करेंगे। तो देखो टोटल चैप्टर्स आरटीई में सेवन है, सेवन चैप्टर्स में पूरा का पूरा राइट टू एजुकेशन एक्ट को बांटा गया है। कुल धाराएं पूछी जाती है तो अड़तीस इसकी जो है धाराएं हैं, ठीक है, सात अध्याय और अड़तीस धाराएं आरटी एक्ट के अंदर शामिल है। अब हम बात करेंगे कि आरटी एक्ट है क्या और क्यों आया, कैसे कैसे ये आया, हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल में क्या क्या चेंजेस आए जहां से आरटी एक्ट को लागू किया गया था। सबसे पहले दो दिसंबर दो हज़ार, दो हज़ार दो डेट आपको याद रखनी है। वैसे तो पूछा नहीं जाता है बट आपके इन्फॉर्मेशन के लिए यहाँ पे ऐड कर रखा है मैंने, ठीक है। दो दिसंबर दो हज़ार दो को संविधान में छियासीवां संशोधन किया जाता है। अमेंडमेंट होते रहते हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, तो जो, जो छियासी अमेंडमेंट है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि इस अमेंडमेंट में ही ये कहा गया कि भाई शिक्षा को हम क्या बनाएंगे, मौलिक अधिकार बनाएंगे, ठीक है। तो दो दिसंबर दो हज़ार दो में संविधान में छियासीवां संशोधन किया गया, कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस लाए गए इस संविधान संशोधन में। और इस संशोधन के दौरान जो आर्टिकल इक्कीस ए था, यानी अनुच्छेद इक्कीस ए भाग तीन में ये कहा गया कि भाई हम शिक्षा को क्या बनाएंगे, हम एक मूल अधिकार बनाएंगे, मौलिक अधिकार बनाएंगे। तो एजुकेशन को फंडामेंटल राइट बनाया गया, मौलिक अधिकार बनाया गया आर्टिकल इक्कीस ए भाग तीन में।
और ये कौन सा सं, सं, संशोधन था? छियासीवां संशोधन था संविधान का, जो कि 2 दिसंबर 2002 में किया गया था, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। आपसे आर्टिकल पूछा जाएगा कि किस आर्टिकल में 6 से 14 वर्ष के बालकों के लिए मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा की बात की गई है और किस संविधान संशोधन में जो शिक्षा था उसको मूल अधिकार बना दिया गया। तो मूल अधिकार बनाने का निर्णय जो है वो अनुच्छेद 21 ए में लिया गया था और छियासीवां संशोधन किया गया था। आगे बढ़ेंगे, 20 जुलाई 2009 में क्या होता है कि राज्यसभा में पारित किया जाता है आरटी एक्ट को। तो आरटी एक्ट जो आया था वो राज्यसभा में पहले आया था, उसके बाद लोकसभा में इसे लाया गया था। तो राज्यसभा में आया 20 जुलाई को, बस ऐसे बेसिक याद रख लो। 4 अगस्त को ये लोकसभा में आया 2009 में, ठीक है। जुलाई में आया राज्यसभा में, 4 अगस्त को आया लोकसभा में। उसके बाद 26 अगस्त को राष्ट्रपति राष्ट्रपति ने इस पे हस्ताक्षर किया और तब से ये क्या बन गया, आरटी अधिनियम बन गया। तो जब राष्ट्रपति ने इस पे हस्ताक्षर किए तो ये क्या बन गया, अधिनियम बन गया। उसके बाद 27 अगस्त को इसको गैजेट में प्रकाशन किया गया, एक प्रॉपर डॉक्यूमेंट्री बनाई गई, गैजेट जो होता है सरकार का उसमें इसको प्रकाशित किया गया। और फाइनली जो मेन आपको डेट याद रखनी है, 1 अप्रैल 2010 को पूरे देश में देश में रा, जो राइट टू एजुकेशन एक्ट है उसको लागू कर दिया गया। केवल जम्मू एंड कश्मीर को छोड़ करके पूरे देश में, भारत में पूरे देश में आरटी एक्ट को लागू किया गया। तो आरटी एक्ट जो है वो उसको लोकसभा, राज्यसभा में एंड जो भी गजट आया, राष्ट्रपति ने जो हस्ताक्षर किए, जो अधिनियम बना, वो तो 2009 में ही बन गया था, ठीक है, आ गया था 2009 में, लेकिन लागू कब हुआ था ये 1 अप्रैल 2010 को लागू पूरे देश में हुआ था। और भारत जो है विश्व का 135वां देश बन गया जिसने आरटी एक्ट को लागू अपने देश में, पूरे देश में लागू किया, जम्मू कश्मीर को छोड़ करके, ठीक है। तो ये थे कुछ इसकी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट मेन मेन बातें जो आपको याद रखनी थी। अब हम आगे बढ़ेंगे कि आरटी एक्ट जो आया इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, क्या उद्देश्य को आ, किस उद्देश्य के लिए आरटी एक्ट को लाया गया। सबसे पहला उद्देश्य था कि शिक्षा का सार्वभौमिकरण करना, यानी कि यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एजुकेशन, यानी कि शिक्षा का सार्वभौमिकरण का मतलब क्या है कि हर बच्चे तक, हर एक जगह पे शिक्षा की पहुंच को करना। सार्वभौमिकरण में बहुत सारी चीज़ें आती हैं। सबसे पहले तो ड्रॉप आउट्स को कम करना, जो बच्चों का एडमिशन है, जो नामांकन है उसकी संख्या को बढ़ाना, एनरोलमेंट को बढ़ाना, एंड जो बच्चे स्कूल छोड़ देते हैं उनको स्कूल तक पहुंचाना, हर जगह शिक्षा की पहुंच को निश्चित करना आरटी एक्ट का उद्देश्य था, जिसे यूनिवर्सलाइजेशन कहा जाता है। इसके अंदर रिटेंशन, एनरोलमेंट और क्वालिटी एजुकेशन शामिल है, ठीक है। दूसरा क्या है यहाँ पर मेन इंपॉर्टेंट इसका ऑब्जेक्टिव कि जो भी 6 से 14 वर्ष के छात्र हैं उनको free and compulsory education provide करना, ठीक है, यानी कि मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा उन बच्चों को प्रदान करना जो 6 से 14 वर्ष की आयु के बीच आते हैं, ठीक है। तो ये आयु आपको याद रखनी है, 6 से 14 वर्ष, उनको free and compulsory education provide करना। और उसके बाद तीसरा है कि गुणवत्तापूर्ण शिक्षा को सुनिश्चित करना पूरे देश में, यानी कि आप क्वालिटी एजुकेशन देंगे, शिक्षा का सार्वभौमिकरण करेंगे एंड 6 से 14 वर्ष के बच्चों को फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन को आप सुनिश्चित करेंगे, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर दिव्यांग जो बालक होते हैं, जो कि स्पेशल जो बच्चे होते हैं, उन बच्चों के लिए 6 से 18 आयु को निश्चित किया गया है। तो अगर 6 से 18 पूछेगा तो वो दिव्यांग बच्चों के लिए होता है, और अगर नॉर्मल जो है सामान्य बालकों के लिए है तो वो 6 से 14 वर्ष होता है। तो आपको ये डिफरेंस याद रखना है कि दिव्यांग बालकों का एज पूछा गया है छः से छः से अट्ठारह या फिर सामान्य पूछा गया है, तो दोनों में डिफरेंस है। 6 से 18 किन के लिए बोला गया है, जो दिव्यांग है, और 6 से 14 किन के लिए बोला गया है, जो एज नॉर्मल जो बच्चे होते हैं, ठीक है। तो ये तो हो गई कुछ मेन मेन इसके ऑब्जेक्टिव्स। अब आगे बात करेंगे, यहाँ पर आ जाते हैं which is very very important for your exam point of view. यहाँ पर न्यूनतम कार्य दिवस और शैक्षणिक घंटों की बात की गई है, ठीक है। तो न्यूनतम कार्य दिवस जो है, अगर मैं बोलूँ प्राइमरी लेवल पे कि कितने आ, साल में न्यूनतम कार्य दिवस होने चाहिए, टोटल वर्किंग जो डेज हैं या टोटल वर्किंग आवर हैं, ये आपका ईयरली है, याद रखिएगा ईयरली बात की गई है। तो अगर मैं प्राइमरी लेवल की बात करूं 1 से 5 कक्षा तक, वो आपका 200 दिन है, एंड अगर अपर प्राइमरी लेवल की बात करूं तो 220 दिन सुनिश्चित किए गए हैं कि पूरे साल में ना 200 दिन तो प्राइमरी लेवल पे होना ही चाहिए न्यूनतम कार्य दिवस, ठीक है, working hours and working days and working hours कितने बोले गए हैं। अगर प्राइमरी है 200 के 200 दिन के अकॉर्डिंग प्राइमरी है तो 800 घंटे हो जाएगा, और अपर प्राइमरी पे 220 दिन अगर है तो घंटे भी 200 बढ़ गए, 1000 घंटे हो गए। तो ये आवर्स एंड डेज आपको याद रखना है, क्वेश्चन यहीं से आपका फ्रेम होता है, ठीक है। अगर प्राइमरी लेवल पे पूछा जाए तो 200 घं-, 200 दिन 800 घंटे है, अपर प्राइमरी लेवल पे 220 दिन एंड 1000 घंटे सुनिश्चित किए गए हैं पूरे साल में। आगे बढ़ेंगे, प्रतिदिन अगर मैं बोलूं पर डे, अगर मैं शिक्षण कार्य की बात करूं कि कितने घंटे आप पढ़ाएंगे, तो 1 से 5वीं कक्षा यानी प्राथमिक स्तर पर प्राइमरी लेवल पर जो टीचर है वो 4 घंटे पढ़ाएगा, ठीक है। प्राइमरी लेवल पे 4 आवर्स होगा प्रतिदिन की अगर मैं बात करूं, एंड अपर प्राइमरी लेवल पे आपका 4.5 घंटे होगा, ठीक है। अपर प्राइमरी पे साढ़े चार घंटे प्रतिदिन शिक्षण कार्य, जो टीचिंग कार्य होगा, साढ़े चार घंटे और प्राइमरी लेवल पे चार घंटे, ठीक है? तो आपको डिफरेंस पता होना चाहिए कि प्रतिदिन पूछ रहा है या पूरे साल के शिक्षण कार्य पूछ रहा है, ठीक है? तो प्रतिदिन का चार घंटे, साढ़े चार घंटे हैं और पूरे आ, पूरे साल का 200 दिन और 220 दिन है प्राइमरी एंड अपर प्राइमरी पे। आगे बढ़ेंगे, अब हम बात करेंगे छात्र शिक्षक अनुपात रेशियो। कहा गया है कि भाई टीचर कितने टीचर पे कितने स्टूडेंट्स पे कितने टीचर होने चाहिए और इस जो अनुपात है, जो रेशियो है, इसकी बात धारा 25 में कही गई है। तो आपको जस्ट नॉर्मल धारा याद रखनी है। अगर थोड़ा सा क्वेश्चन का लेवल मान लीजिए टफ बन जाता है पेपर में तो आपसे धाराएं पूछी जा सकती हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे धाराओं को भी ऐड किया हुआ है सो that आप एक ही बार में चीज़ों को समझें, ठीक है। तो धारा 25 में किसकी बात की गई है? संविधान जो भी आरटी है उसमें रेशियो की बात की गई है कि कितना अनुपात होना चाहिए छात्र और शिक्षक का। तो प्राइमरी लेवल पे छात्र शिक्षक अनुपात क्या है? तीस अनुपात एक है, यानी तीस बच्चों पे एक शिक्षक होना अनिवार्य है। अपर प्राइमरी लेवल पे भी उतना आप बढ़ा दो, पैंतीस पे एक कर दो, ठीक है। प्राइमरी पे तीस बच्चों पे एक शिक्षक, अपर प्राइमरी पे पैंतीस बच्चों पे एक शिक्षक। अगर मैं बात करूं प्राइमरी लेवल पे, अगर मान लीजिए प्राइमरी लेवल पे मोर देन 200 स्टूडेंट्स हैं, 200 से ज़्यादा अगर स्टूडेंट्स हैं तो वहां पे 40 पे एक टीचर हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन भी एक बार आ, आ, बन चुका है कि अगर प्राथमिक स्तर पर 200 से ज़्यादा बच्चे हैं तो वहां पे अनुपात क्या होगा? वहां पे अनुपात 30 ना होकर के 40 अनुपात एक हो जाएगा। तो ये डिफरेंस आपको याद रखना है कि कब क्या रेशियो हमारा होगा। आगे बढ़ेंगे, अब हम बात करेंगे कि कितना डिस्टेंस होना चाहिए। आरटी एक्ट में डिस्टेंस की बात की गई है कि प्राइमरी लेवल पर विद्यालय से घर की दूरी जो है बच्चे की, बच्चे के घर से उसके विद्यालय की दूरी कितनी होनी चाहिए, तो वो एक किलोमीटर के दायरे में होना चाहिए। यानी जो उसका जहाँ पे वो रहता है, जहाँ पे उसका घर है, जहाँ पे उसका आवास है, वहाँ से विद्यालय की दूरी एक किलोमीटर होनी चाहिए। और अपर प्राइमरी सिक्स टू एट की मैं बात करूँ तो तीन किलोमीटर की दूरी होनी चाहिए। दूरी याद रखनी है इसी तरह से। आगे बढ़ेंगे और एक चीज और कहा गया कि प्रत्येक तीन साल के अंदर जितनी भी बसावट है उसके पास विद्यालय होना कंपलसरी है। यानी कि मान लीजिए कि कोई ऐसा जगह है जहां पे कोई विद्यालय नहीं है आसपास, तो ये कहा गया आरटी एक्ट में कि तीन साल के अंदर अंदर उस आवास के, उस बसावट के आसपास विद्यालय, प्रत्येक विद्यालय तो जरूर होना चाहिए। और क्या बोला गया कि तीन साल के अंदर अंदर वो विद्यालय होना चाहिए, ऐसा कहा आरटी एक्ट के अंदर, ठीक है। तो ये हो गए कुछ इंपॉर्टेंट हमारे नंबर्स जो हमें याद रखने हैं, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि एक टीचर के लिए पूछा जाता है कि साप्ताहिक घंटे कितने होंगे, यानी वीक में टोटल आवर्स कितने हैं, ठीक है, टीचर के लिए तो 45 घंटे हैं। काफी ज्यादा मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है ये।
45 घंटे बोला गया है कि टीचर के लिए होना चाहिए, जिसमें टीचर क्या करेगा, अपना पठन पाठन, पठन पाठन मतलब कि टोटल लेसन प्लानिंग एंड जो भी उसका तैयारी है, जो टीचर तैयारी करेगा अपने लेसन की या जो पठन पाठन का पूरा समय होगा वीकली, वो 45 घंटे सुनिश्चित किया गया है। तो यहाँ पर आप देखना कि प्राइमरी लेवल पर 200 दिन 800 घंटे, अपर प्राइमरी लेवल पे 220 दिन 1000 घंटे। और अगर टीचर के कॉन्टेक्स्ट में मैं बोलूं कि टीचर के लिए न्यूनतम साप्ताहिक घंटे क्या हैं, तो टीचर के लिए कितने हैं, 45 घंटे हैं। ये इतना याद रखना है। अब हम आगे बढ़ेंगे, कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को फटाफट से ब्रीफली डिस्कस करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। धाराओं को भी ऐसे ही आपको याद रखना है साथ के साथ। सबसे पहले बोला गया कि 6 से 14 वर्ष के आयु के जितने बालक हैं उनके लिए मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा हमें प्रोवाइड करना है। इस चीज की बात कौन सी धारा में कही गई है, धारा 3 में कही गई है। तो धारा 3 याद रखना है। धारा 3 में मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा बोला गया 6 से 14 वर्ष के बालकों के लिए। उसके बाद प्राइवेट ट्यूशन को मना किया गया आरटी एक्ट के अंदर कि आ, एक टीचर जो है वो कोई भी प्राइवेट ट्यूशन में अपने आप को नहीं लगाएगा। अगर वो स्कूल में कार्य कर रहा है तो वो प्राइवेट ट्यूशन नहीं पढ़ाएगा। उसका अंत किया गया है धारा 28 में। धारा 28 में क्या कहा गया है, प्राइवेट ट्यूशन नहीं होगी। उसके बाद शारीरिक दंड को बोला गया कि किसी भी प्रकार का हम पनिशमेंट, फिजिकल पनिशमेंट और मेंटली किसी भी तरह से बच्चे को हम किसी भी, भी तरह से उसको प्रताड़ित नहीं करेंगे, उसका अंत किया गया, बिल्कुल निषेध किया गया है शारीरिक दंड का धारा 17 में। तो आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सी धारा में शारीरिक दंड और मानसिक प्रताड़ना का विरोध किया गया है या निषेध किया गया है, तो वो आपका धारा 17 में किया गया है। उसके बाद एसएमसी के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट बात कही गई है। एसएमसी की फुल फॉर्म क्या होती है, स्कूल मैनेजमेंट कमेटी, यानी विद्यालय प्रबंधन समिति। विद्यालय प्रबंधन समिति जो है वो आरटी एक्ट के दौरान आया था, ठीक है, किसके अंदर आया था, RTE एक्ट के दौरान ही इसको लाया गया और धारा 21 में इसकी बात की गई है। This is very very important question आ चुका है अभी अभी रिसेंट डीएसएसबी के एग्जाम में। एसएमसी में ये कहा गया कि भाई हर विद्यालय में एक कमेटी होगी, उस कमेटी में पिछहत्तर प्रतिशत सदस्य कौन होंगे, माता पिता या अभिभावक होंगे। पिछहत्तर प्रतिशत का मतलब होता है तीन चौथाई, ठीक है। अगर आपसे तीन चौथाई पूछा जाए कि थ्री अपॉन फोर जो सदस्य है वो कौन होंगे, अभिभावक होंगे, मतलब जिसका मतलब सेवेंटी फाइव परसेंट होता है कि पेरेंट जो है सदस्य होंगे एसएमसी के, और 50 प्रतिशत महिलाएं सुनिश्चित होंगी, यानी एसएमसी में 50 परसेंट कौन होनी चाहिए, महिलाएं होनी चाहिए। और जो एसएमसी का अध्यक्ष होता है वो माता पिता या या अभिभावक होते हैं, ठीक है। एसएमसी का अध्यक्ष पूछा जाता है कि एसएमसी का अध्यक्ष कौन होता है, तो माता पिता या अभिभावक होते हैं, जो कि डिसीजंस लेते हैं, निर्णय लेते हैं, केवल पठन पाठन को छोड़ करके बाकी अदर चीज़ों में पेरेंट जो है वो भागीदारी करते हैं एसएमसी के अंदर। और एसएमसी की बात राइट टू एजुकेशन एक्ट में बोली गई, धारा 21 में एसएमसी की बात की गई है। परसेंटेज याद रखना 75 परसेंट पेरेंट्स होंगे 50 प्रतिशत महिलाएँ होंगी एंड जो अध्यक्ष होंगे वो माता पिता होंगे, ठीक है? आगे बढ़ेंगे, पांचवा पॉइंट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है अगेन। यहाँ पे ये कहा गया धारा 27 में, कौन सी धारा है? 27 है। धारा 27 में ये कहा गया कि शिक्षक को ना एक तो ट्यूशन नहीं पढ़ाएगा शिक्षक, यहाँ पे प्राइवेट ट्यूशन का मना कर दिया गया धारा 28 में, प्राइवेट ट्यूशन नहीं होगा। लेकिन धारा 27 में भी एक बात और कही गई है कि शिक्षक जो है वो किसी भी गैर शैक्षणिक कार्य में नहीं लगेगा, केवल कुछ काम को छोड़ के। अब वो क्या क्या काम है जो टीचर कर सकता है? एक तो जनगणना कर सकता है, पहला ये क्वेश्चन बन चुका है पेपर में। टीचर सेंसस में भाग ले सकता है, जो जनगणना की जाती है वहाँ पे टीचर्स भाग ले सकते हैं। टीचर जो है आपदा राहत कार्य में हिस्सा ले सकता है, डिजास्टर मैनेजमेंट वर्क कर सकता है। चुनाव संबंधी कार्य, जो भी को, कोई भी इलेक्शंस हैं तो चुनाव संबंधी कार्य, आपदा राहत कार्य, जनगणना संबंधित कार्य में टीचर, ये जो ये ऐसे काम है गैर शैक्षणिक जिनको टीचर कर सकता है, अदरवाइज कोई और कार्य टीचर नहीं करेगा। इस चीज की बात आरटी एक्ट में धारा 27 में कही गई है, ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट था। आगे है किसी भी प्रकार का डोनेशन, कैपिटेशन फीस हम नहीं लेंगे। जब भी हम अगर किसी बच्चे को एडमिशन दे रहे हैं तो कोई भी स्कूल किसी भी प्रकार का अन्य किसी भी प्रकार से डोनेशन या कैपिटेशन फीस किसी भी पेरेंट से या उन, किसी से भी नहीं लेंगे, अभिभावक से, चाहे वो कोई भी हो। ये बात धारा तेरह में कही गई है, ठीक। अगला पॉइंट है ईडब्ल्यूएस के लिए 25% आरक्षण दिया गया है धारा 12 के अंदर, ठीक है। तो 25% उन बच्चों के लिए सीट आरक्षित की गई है, चाहे वो प्राइवेट स्कूल हो चाहे वो गवर्नमेंट स्कूल हो, 25% सीट उन बच्चों के लिए होगी जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से बिलोंग करते हैं, ठीक है, जो आर्थिक रूप से गरीब हैं, कमजोर हैं, उन बच्चों के लिए 25% सीटें बोली गई हैं आरटी एक्ट के अंदर। आयु के अनुसार प्रवेश दिया जाएगा। आरटी एक्ट में यह कहा गया कि कभी भी हम बच्चों को उनकी ग्रेड या उनके मार्क्स के आधार पर एडमिशन ना दे करके जितनी उसकी एज है उसके अकॉर्डिंग ही हम उसको एडमिशन देंगे, ऐसा कहा गया आरटी एक्ट में। उसके बाद मदर टंग में एजुकेशन प्रोवाइड हम करेंगे, ठीक है। माध्यम क्या होना चाहिए, बच्चे की मातृभाषा होनी चाहिए पढ़ाने का। उसके बाद एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग पे ज्यादा से ज्यादा फोकस करेंगे और होलिस्टिक डेवलपमेंट का पूरा करिकुलम जो होना चाहिए वो ऐसा होना चाहिए जो बच्चे के होलिस्टिक डेवलपमेंट पे फोकस करे। तो इन तीनों एस्पेक्ट की बात की गई है जो कि आपके करिकुलम से रिलेटेड है, आपके अध्यापन से या जो लर्निंग है उससे रिलेटेड है। धारा उनतीस में कहा गया है कि होलिस्टिक डेवलपमेंट होगा, ओवरऑल डेवलपमेंट होगा।
ऐसा करिकुलम हम बनाएंगे जो ओवरऑल डेवलपमेंट पे फोकस करे। सीसीई को लागू करने की बात की गई बहुत ज़्यादा, हम क्वालिटेटिव इवैल्यूएशन पे फोकस करेंगे। एंड इसके साथ साथ यहाँ पे ये भी कहा गया कि हर स्कूल में एक लाइब्रेरी ज़रूर होनी चाहिए। लाइब्रेरी हर स्कूल में ज़रूरी है ताकि बच्चा ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को री, रीडिंग में इन्वॉल्व कर सके। तो ये सारी बात जो है वो धारा उनतीस में कही गई है, ठीक है। सो गाइज ये थे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो आरटी एक्ट में इन सभी चीज़ों का जिक्र अलग-अलग धाराओं में किया गया है। सो, यहाँ पे हमने सारी चीज़ें लगभग आरटी एक्ट के बारे में डिस्कस कर लिया है। आई होप कि ये वीडियो आपको हेल्प किया, हेल्प की होगी इस वीडियो ने, एंड रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको काफ़ी मदद मिली होगी। सो, फिर सेशन को एंड करते हैं। एंड अगर कोई डाउट होता है, in, in case anything, uh, you have any doubt, then you can ask me in the comment section. आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं regarding anything. And if you need any video, कोई वीडियो आपको चाहिए तो आप वो भी मुझे बता सकते हैं। एंड कोई फीडबैक हो तो आप मुझे वो भी दे सकते हैं, ठीक है। सो, मिलते हैं फिर अगले सेशन में बहुत जल्दी। Thank you.